To our new video of Ge Power India Limited. तो फ्रेंड्स, GE Power का आप अगर यहाँ पे स्क्रीन पे ग्राफ देखोगे तो आप देख सकते हो कंटिन्यूसली इस शेयर में जो है गिरावट देखने को मिली थी। उसके पीछे के रीजंस क्या थे और ये शेयर क्यों आगे तक बढ़ा उसके बारे में हम जो है डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों को एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा फ्रेंड्स, प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अगर आपने अभी तक किया नहीं है तो, क्योंकि आपको हमारे चैनल के थ्रू जो है सारे शेयर्स के लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहते हैं। तो फ्रेंड्स, एक सेकंड लगेगा सब्सक्राइब बटन हिट करने में और बेल आइकन दबाने में, लेकिन इससे मुझे बहुत बड़ी हेल्प होगी और आपको भी टाइम टू टाइम अपडेट्स मिलते रहेंगे। तो प्लीज़ do it friends, इतनी हेल्प तो आप कर ही सकते हो। जल्दी से स्टार्ट करते हैं। Ge Power India Limited की अगर हम बात करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देखिए ये गिरावट क्यों जारी थी, सबसे पहले वो जानने की कोशिश करेंगे। और जब ये गिरावट स्टार्ट हुई थी 372 से गिर के बनाया इसने 130 रुपीस का लो, और उसके बाद देखिए आप कंटिन्यूसली हमें ये शेयर जो है बढ़ता हुआ दिख रहा है और अभी ये ट्रेड कर रहा है 181.70, यानी ऑलमोस्ट यहाँ से आगे अगर आप देखोगे तो लगभग यहाँ पे 40 टू 50 पॉइंट्स अप हमें दिख रहा है इसके रिसेंट लो से। तो उसके पीछे का भी रीजन हम जानेंगे। सबसे पहले गिरावट का रीजन जानते हैं। तो सब-, सबसे पहले गिरावट इसलिए आई थी फ्रेंड्स क्योंकि Ge Power India ने जो है अनाउंस किया था उनका जो इंजीनियरिंग बिजनेस है और उनका जो स्टीम बेस्ड पावर जनरेशन का जो, अ, मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस है उनको वो सेपरेट आउट करने वाले थे, क्योंकि प्रमोटर ग्रुप्स में जो है थोड़ी बहुत अनबन है कुछ चीज़ों को लेके, और उसके चलते ये जो दो बिजनेसेस है उनके पावर जनरेशन के अलग-अलग, स्टीम वाला बिजनेस अलग करेंगे ये और इंडिया पावर अलग करेंगे। तो इसके लिए टोटली उनको 3 साल लगने वाले हैं फ्रेंड्स। तो यहाँ पे हमने ये नहीं सोचा कि 3 साल लगेंगे, 3 साल में बहुत कुछ बिजनेसेस जो है GE Power achieve कर सकता है, और वो बिना समझे ही जो है बहुत सी मार्केट में जो है हमें सेलिंग प्रेशर देखने को मिला और शेयर में गिरावट आई। तो 3 साल यहाँ से आगे लगने वाले हैं ये दो बिजनेस सेपरेट आउट होने के लिए, उसकी वजह से गिरावट हमें देखने को मिली थी। लेकिन अभी ऐसा क्या हुआ रिसेंटली जिसकी वजह से जो है हमें काफ़ी अच्छी तेज़ी भी देखने को मिल रही है, तो उससे रिलेटेड अपडेट्स मैंने यहाँ पे देखे थे जो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। देखिए आप, B H E L G E Power conversion deal to make propulsion system of navy. तो प्रोपल्शन सिस्टम जो है नेवी से रिलेटेड वो यहाँ पे बनाने का जो है कॉन्ट्रैक्ट उन्होंने रिसेंटली जो है अचीव किया है। तो क्या है ये कॉन्ट्रैक्ट एग्जैक्टली वो जानने की कोशिश करते हैं। तो प्रोपल्शन सिस्टम एग्जैक्टली क्या होता है फ्रेंड्स, किसी भी शिप को जो है बड़ी शिप जो भी रहेगी नेवीज में, जो इंडियन नेवीज में यूज होती है, तो उसको या किसी भी बोट को आगे बढ़ने के लिए अगर आपने देखा होगा पीछे एक सर्कल होता है, एक मशीन होता है जो बोट को जो है वो पानी के अंदर राउंड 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 राउंड, अ, जो है, अ, व्हील होता है, और उसके बाद जो है बोट आगे आगे जाती है। तो वही प्रोपल्शन सिस्टम होता है, उसके अलग अलग टेक्निक्स होते हैं। कुछ जेट्स की वजह जेट स्ट्रक्चर से के साथ होता है, या आपने कभी कभी देखा भी होगा कि कोई बहुत बड़ी बोट रही तो उसके पीछे वो फैंस लगे हुए थे, तो वो एंटायर स्ट्रक्चर जो होता है उसको प्रोपल्शन सिस्टम बोलते हैं और उसी का कॉन्टैक्ट इनको मिला है। तो वो कॉन्टैक्ट इतनी बड़ी बोट में इतना सा पार्ट बनाने का बहुत ज़्यादा जो है कॉस्टली है क्या? तो यस फ्रेंड्स, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है वो किसी भी नेवल एक्टिविटीज़ के लिए। तो यहाँ पे आप देखिए ये टोटल 863.40 करोड़ का जो है उनका जो आ, ये जो कॉन्ट्रैक्ट है, जो ऑर्डर है वो उनको मिला है। देखिए यहाँ पे दिया है GE Power India spurts after order win. तो ऑर्डर विन क्या थी? GE Power India spurts 5.19 percent to rupees 186.30 after the company secured a contract worth rupees 863। तो फ्रेंड्स ये जो कॉन्ट्रैक्ट है ये इन्होंने जो है हासिल कर लिया है और ये काफ़ी अच्छे से जो है अभी यहाँ पे ग्रो करता हुआ दिखेगा हमें, क्योंकि नेवी का कॉन्ट्रैक्ट है डेफिनेटली, तो काफ़ी ज़्यादा जो है वैल्यू ऐड करेगा ये कंपनी के ओवरऑल सारे स्ट्रक्चर में। तो उसी की वजह से जो है हमें तेज़ी भी देखने को मिल रही है। तो यही सारी इंपॉर्टेंट डिटेल्स थी फ्रेंड्स जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाह रहा था। Thank you for watching this video and please don't forget to subscribe and hit the bell icon. Thank you.